हेलो, नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है सभी का Adhigama Mantra पर। मैं Vikash Gupta हाजिर हूं आपके बीच एक नया वीडियो लेकर के, जहां हम प्रिपरेशन कर रहे हैं KVS PGT Commerce की। जी हाँ, यहाँ पर KVS PGT Commerce और साथ साथ में UP TGT PGT Commerce की जो प्रिपरेशन है वो बहुत ही डिटेल्ड में एनालिसिस के साथ, न्यूमेरिकल कॉन्सेप्ट्स के साथ कराई जा रही है, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसका आपको कोई चार्ज पे नहीं करना है। और शायद ये पहली बार ही है जब PGT level का जो कॉमर्स का कोर्स है उसकी कंप्लीट क्लासेस, कंप्लीट कोर्स वो आपको यूट्यूब पर इस तरह से इतने डिटेल में अवेलेबल होगा। तो ये वीडियोस क्यों आपके लिए ज़रूरी हैं, मुझे ये बताने के लिए आपको ज़रूरत नहीं महसूस होती है। आप खुद इस चीज़ को जब देखते हैं या पढ़ते हैं तो आप खुद इस चीज़ को देखते हैं कि भाई हाँ, वास्तव में ये वीडियोस हमारे लिए क्यों ज़रूरी हैं। और अगर आपको यकीन ना आए तो आज का वीडियोस देख लीजिए, अंत तक बने रहिए। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक, जिसमें हम पढ़ेंगे Undersubscription और Oversubscription जब होता है तो इश्यूज जो तो जो शेयर्स हैं उनको कैसे इशू किया जाता है और उनका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कैसे किया जाता है। इससे पहले जो हमने किया था वो हमने जनरल इशू किए थे। इसके बाद हमने जो दूसरे, अ, मतलब नेक्स्ट वीडियो में जो हमने देखा था उसमें हमने पढ़ा था कि कैसे कॉल्स इन एरियर और कॉल्स इन एडवांस होता है, बहुत डिटेल्ड में हमने उसको स्टडी किया था। और आज जो हम स्टडी करने वाले हैं that is Undersubscription और Oversubscription। तो बिना देर किए सीधा आज वीडियो पर चलते हैं और अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले चैनल को Subscribe ज़रूर कर दीजिए, ठीक है। तो ये चैनल आपका है और इसकी ग्रोथ की जिम्मेदारी आपकी है। अगर आपको ज़रा भी लगता है कि भाई आप इस चैनल से कुछ सीख रहे हैं या ये चैनल कहीं ना कहीं आपकी प्रोग्रेस में अपना एक परसेंट भी या एक नंबर का भी कॉन्ट्रीब्यूट, देखो एक नंबर भी ना कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में बहुत मैटर करता है, आप समझ रहे हैं इस चीज़ को, एक मार्क्स भी। तो अगर आपको लग रहा है ना अगर कहीं पर भी ये चैनल आपको थोड़ा सा भी कंट्रीब्यूट कर रहा है तो आप ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप इस चैनल के लिए क्या कंट्रीब्यूट कर सकते हो। मैं आपसे कुछ कह नहीं रहा हूँ, केवल और केवल बस इतना कह रहा हूँ कि ये चैनल आपका है। मेरा एक मिशन है कि ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे लोगों को या उन लोगों तक पहुंचना जो किसी भी बेसिस पर अपनी प्रिपरेशन करना चाहते हैं, लेकिन या तो उनके पास रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं है, और रिसोर्सेज अवेलेबल हैं लेकिन उनको वो एक्चुअल मटेरियल नहीं मिल पा रहा है जो उन्हें चाहिए। तो इस जर्नी में आपकी भागीदारी महत्वपूर्ण है और आपके बिना कुछ नहीं हो सकता है। इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर कीजिए और हाँ, Subscribe तो बिल्कुल कर लीजिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं अपने आज के वीडियो में, जिसका नाम है Undersubscription of Shares।
तो Undersubscription of Shares में जो हम स्टडी करने वाले हैं, तो वो हम जो स्टडी करने वाले हैं तो उसको एक बार देख लेते हैं, समझ लेते हैं कि इसमें हमारा रहने क्या वाला है। देखो Undersubscription क्या होता है और Oversubscription क्या होता है। Company ने शेयर्स इशू करे, जैसे सपोज करो मैंने क्या लिया था कि भाई मैं हूँ, मेरी एक Company है और मेरी Company ने आप लोगों को क्या किया, शेयर्स इशू किया। अब जब आप लोगों को मेरी Company ने शेयर्स इशू किए हैं तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि आप मेरी Company के जो शेयर्स हैं उनको खरीदने वाले हो, है ना। और अगर आप उन्हें खरीदने वाले हो तो जैसे सपोज करो, एक उदाहरण के ही तौर पर ले लेते हैं भाई, ये है आपका, जैसे ये Company है, दिख रहा है, एक सेकंड में चेक कर लूँ जरा, चलिए दिख रहा है, है ना। ये Company है और ये क्या है, पब्लिक है। ये क्या है, पब्लिक है। अब Company क्या करती है, Company प्रोस्पेक्टस इशू करती है किसको, पब्लिक को। सपोज करो Company ने 1000 इक्विटी शेयर्स इशू करे, कितने इशू करे, 1000 इक्विटी शेयर्स, या ठीक है ना। तो अगर Company ने 1000 इक्विटी शेयर्स इशू किए हैं इस पब्लिक को, तो इसका मतलब है ये सभी लोग क्या करेंगे, Company में एप्लीकेशन भेजेंगे। क्या करेंगे, Company को एप्लीकेशन भेजेंगे कि हमें इतने शेयर्स दे दो, हमें इतने शेयर्स दे दो, हमें इतने शेयर्स दे दो। अब कंडीशन क्या हो सकती है इश्यूड में, इश्यूड शेयर्स में कंडीशन से क्या हो सकती हैं कि भाई जितने आपने इशू करे वो सारे के सारे क्या हो गए, फुल्ली सब्सक्राइब्ड हो गए। फुल्ली सब्सक्राइब्ड का मतलब क्या होता है कि Company ने 1000 शेयर्स अगर इशू किए हैं तो लोगों को, है ना, तो लोगों को क्या होगा, एक लोगों ने जो एप्लीकेशन भेजे हैं वो कितने शेयर्स के लिए भेजे होंगे, 1000 के लिए। तो इसको बोलते हैं फुल्ली सब्सक्राइब्ड। फुल्ली सब्सक्राइब्ड का मतलब भाई जितना हमने इशू करा उतना ही हमें क्या हो गया, एप्लीकेशन रिसीव हो गया, है ना। अच्छा, दूसरी कंडीशन क्या बनती है, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन क्या बनती है कि आपने इशू तो थाउजेंड किए है ना, लेकिन आपके पास एप्लीकेशन पहुँची नाइन्टी फाइव हंड्रेड से। कितने से पूछे? नाइन्टी फाइव हंड्रेड से। और तीसरा क्या हो सकता है कि आपने इशू कितने किए, वन थाउजेंड किए, लेकिन आपके पास जो एप्लीकेशन पहुँची है ना, आपके पास जो एप्लीकेशन पहुँची वो ग्यारह हज़ार के लिए एप्लीकेशन पहुँच गई, या दस, मतलब वन थाउजेंड प्लस के लिए आपके पास एप्लीकेशन आ गई। कितने के लिए आपके पास एप्लीकेशन आ गई? वन थाउजेंड प्लस के लिए। ये मैं एक मिनट, अच्छा ये एक हज़ार है, रुको रुको रुको, यहाँ पर गड़बड़ हो गई, ये नाइन्टी फाइव हंड्रेड नहीं, इसको नाइन हंड्रेड फिफ्टी लो, नाइन हंड्रेड फिफ्टी। तो इसका मतलब क्या है कि ये अगर सारी की सारी सब्सक्राइब हो रही है तो फुल्ली सब्सक्राइब्ड है, अगर कम के लिए एप्लीकेशन आ रही है तो अंडर सब्सक्रिप्शन हो गया, और अगर ज़्यादा के लिए एप्लीकेशन आ रही है तो ज़्यादा हो गया, है ना। बात समझ में आ रही है ना, क्लियर है ये वाली बात। तो इसी चीज़ को कहा जाता है Oversubscription. तो अभी ये तो हमने कर लिया था कल, ये तो हमने पिछली दो क्लासों में कर लिया, आज हम इसे और इसे डिस्कस करेंगे, क्लियर है। तो चलो सबसे पहले ना इसी की बात कर लेते हैं, Undersubscription of Shares. किसकी? Undersubscription of Shares. अच्छा, इसमें सर क्या Company के लिए कोई कंडीशन अप्लाइड है कि मिनिमम कितने एप्लीकेशंस आने चाहिए? हाँ, Company के पास जो मिनिमम सब्सक्रिप्शन होना चाहिए वो नाइन्टी परसेंट होना चाहिए। ये मैंने थ्योरेटिकल क्लास में आपके साथ डिस्कस भी किया था, कितना सब्सक्रिप्शन होना चाहिए, नाइन्टी परसेंट। इसका मतलब है कि अगर Company ने इन्हें वन थाउजेंड शेयर्स इशू किए हैं तो ये जो पब्लिक है ये Company को अगर नाइन हंड्रेड तक, कितने तक, नाइन हंड्रेड तक एप्लीकेशन देती है तो ही Company, तो ही Company इन लोगों को इशू कर पाएगी। और अगर सर कम के लिए हुआ तो मतलब सपोज करो एट हंड्रेड नाइन्टी नाइन ही आ गया तो भी Company इन लोगों को शेयर इशू नहीं कर सकती। तो मिनिमम इतना होना ज़रूरी है। तो इसका मतलब यह है कि नाइन्टी परसेंट का सब्सक्रिप्शन होना ज़रूरी है। अब सर इसमें एंट्रीज कैसे बन सकती हैं? देखो एंट्रीज के लिए क्वेश्चन क्या पूछ सकता है, जैसे एक हाइपोथेटिकली एग्जांपल ले लेते हैं, A B C limited issued one thousand equity shares of rupees ten each at a premium at the rate ten percent, right? Application was received for 900 shares, ठीक है। और Company ने ये जो दस रुपए हैं भाई, दस रुपए तो ये हो गए, और प्रीमियम कितने का हो गया, एक रुपए का। भाई दस परसेंट का, सॉरी दस रुपए का दस परसेंट तो एक ही रुपया हो गया ना। तो इसका मतलब है Company ने शेयर की फेस वैल्यू कितनी है, दस रुपए, और प्रीमियम कितने का, एक रुपए का, जिसपे तीन रुपए Company ने किस पर मांगे, एप्लीकेशन पर मांगे, चार रुपए Company ने किस पर मांगे, अलॉटमेंट पर मांगे, और तीन रुपए Company ने किस पर मांगे, फाइनल कॉल पर। तो सर ये जो एक रुपया ये किस पर लेंगे, ये हम लेंगे यहाँ पर अलॉटमेंट के साथ। क्या इतनी बात क्लियर हो गई? अगर आपके इतनी बात क्लियर हो गई है तो अब आप मेरी बात ध्यान से सुनिए। अब आप क्या करेंगे, अब आप लिखेंगे यहां पर इश्यूड शेयर्स। तो इश्यूड शेयर में यहां पर आप लिखेंगे वन थाउजेंड और यहां पर आप लिखेंगे एप्लीकेशन रिसीव्ड। क्या लिखेंगे आप, एप्लीकेशन रिसीव्ड। तो एप्लीकेशन रिसीव्ड लिखेंगे आप नाइन हंड्रेड। एप्लीकेशन रिसीव्ड में आप कितना लिखेंगे, नाइन हंड्रेड। तो इसका मतलब क्या है कि अब जब आप पहली एंट्री बनाएंगे, पहली एंट्री में तो आप रिसीव करेंगे, तो bank account debit to equity share application account, bank account debit to equity share application account, कितने रुपए। अब यहां पर सवाल ये आता है कि एक हजार से मल्टीप्लाई होगी कि सर नाइन हंड्रेड से होगी। मुझे एक बात बताओ, मेरे पास दस चॉकलेट है और ये दस की दस चॉकलेट मैंने तुम्हें देने के लिए रखी हुई है, लेकिन उनमें से आप, लेकिन उनके मैं पैसे भी लूंगा है ना, लेकिन उनमें से केवल भाई क्या चॉकलेट कितनी है मेरे पास, दस, लेकिन आप उनमें से ले कितना, लेना कितना चाहते हो, केवल नाइन चॉकलेट्स की डिमांड कर रहे हो। कितनी चॉकलेट्स की डिमांड कर रहे हो, नाइन की। तो मुझे एक बात बताओ, मैं तुम लोगों से नाइन चॉकलेट्स के पैसे लूँ कि दस चॉकलेट्स के पैसे लूँ? नाइन के ही तो पैसे लोग दोगे आप लोग, या टेन के पैसे दे दोगे? जैसे सपोज करो आपका जो कॉलेज वगैरह है, आपका जो स्कूल है जहाँ पर आप टीचिंग करते हैं, कुछ भी चीज़ आपके कहीं पर कोई इवेंट होता है, जैसे सपोज करो कोई कार्निवाल टाइप से कोई भी इवेंट हो रहा है, है ना, उसके टिकट्स या उसके पासेस सेल हो रहे हैं, आपने बोला तो स्कूल वालों के पास तो बहुत सारे पासेस होते हैं, स्कूल कॉलेज या यूनिवर्सिटीज़ वालों के पास तो, तो अब उनमें से आपने कहा कि मुझे दस पासेस चाहिए, तो सपोज करो उनके पास हंड्रेड पासेस हैं और आपने डिमांड कितने के लिए करी, टेन पासेस के लिए, है ना। तो आप उन्हें अमाउंट कितना दोगे, ये जो कॉलेज वाले हैं, जो स्कूल वाले हैं, वो कितना अमाउंट, कितने पासेस का अमाउंट आपसे लेंगे? ऑब्वियसली टेन पासेस का, या या आपसे था जो उनके पास 100 पासेस हैं उन सब का अमाउंट लेंगे? नहीं ना। तो अब मुझे बताओ कि जब Company को, जब Company 1000 शेयर्स पब्लिक में इशू करेगी और पब्लिक कहेगी, पब्लिक कहेगी कि साहब हमें 900 शेयर्स चाहिए, तो Company पब्लिक से कितने पैसे, कितने पर रुपए मांगेगी? 900 पर कि 1000 पर? 900 पर। तो इसका मतलब कितने रुपए मांगे जाएंगे? 2700। कितने रुपए मांगे जाएंगे? 2700। और ये सारे के सारी अमाउंट किस में ट्रांसफर कर दी जाएगी? सेकंड वाली एंट्री हम बना लेंगे, equity share application account debit to share capital account, कितने रुपए? 2700। ऐसी अब थर्ड एंट्री बन जाएगी। तो अब तो पहले ड्यू होगा, तो equity share allotment account debit to share capital account और to security premium reserve account, है ना। तो कितने रुपए की डिमांड करिए? 900, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स हंड्रेड और नाइन वन जा नाइन, तो कितना हो गया? 4500 हो गया। कितना हो गया? 4500। अब इस पर Company क्या करेगी? Company इस पर अमाउंट रिसीव कर लेगी। तो bank account debit, bank account debit to equity share allotment account, कितने रुपए? 4500। कितने रुपए? 4500। और आगे लास्ट Company मांग लेगी अपनी फाइनल कॉल, तो equity share final call account debit to share capital account. जिन भी बच्चों ने प्रीवियस वाली वीडियो नहीं देखी है, एक बार वो प्रीवियस वीडियो जो है उसको देख लें, क्योंकि तभी आपके जो कॉन्सेप्ट है ना ये वाले वो क्लियर हो पाएंगे, वरना तो ऐसी आधा अधूरा रह जाएगा, कुछ क्लियर नहीं हो पाएगा, है ना। तो एक बार उन्हें ज़रूर देख लें, वहाँ पर हमने ये बहुत डिटेल्ड में डिस्कस करी है। अभी तो मैं केवल आपका जो है Undersubscription और Oversubscription पर ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ, बाकी एंट्रीज तो हमने बनानी सीख ली थी। तो इस तरह से तो कुल मिलाकर के इसमें कोई चेंज नहीं है, बस केवल और केवल कितनी क्या चेंज आया कि जो सर हमने इशू किए थे हमने उसको इग्नोर कर दिया, भाई जिससे एप्लीकेशन रिसीव हुई हमने उतने पर ही कर दिया। अच्छा क्या सर ऐसा भी हो सकता, अच्छा सर इसमें प्रीमियम तुमने कर लिया तो इसके बेसिस पर हम वो भी कर लेंगे, क्या बोलते हैं उसको, नॉर्मल वाली बिना प्रीमियम वाली। लेकिन सर अगर इस ही क्वेश्चन के अंदर, है ना, इसी क्वेश्चन के अंदर अगर कॉल्स इन एरियर दिया हुआ हो तो क्या होगा, है ना, ये भी तो हो सकता है। अगर इनके अन-, इस ही में कॉल्स इन एरियर दिया हुआ हो तो क्या होगा। तो देखिए मैं एक चीज करता हूं यहाँ पे, एक सेकंड दो। देखो <clears throat> ये सारा क्वेश्चन तो एज इट इज था, ये सारा क्वेश्चन एज इट इज था, बस हमने करना क्या है, यहाँ पे एक बंदा बैठाना है, उस बंदे को पचास शेयर देने और उससे कहना है कि भाई इसने ना तो अलॉटमेंट दी और ना फाइनल कॉल दी, बात खत्म। क्लियर हो गया। अब कर लेंगे इसकी एंट्री। देखो पहली एंट्री पर तो कॉल्स इन एरियर होते ही नहीं है, मैंने आपको बताया था। तो bank account debit to equity share application account nine three ज़ा ट्वेंटी सेवन हंड्रेड, और सर ये वाली अमाउंट हम ट्रांसफर कर देंगे शेयर कैपिटल अकाउंट में, तो equity share application account debit to share capital account twenty seven hundred. अच्छा जी, थर्ड एंट्री में, थर्ड एंट्री में कॉल्स इन एरियर बेशक हुआ है सर, लेकिन मांगते तो हम पूरा ही हैं, क्योंकि मांगने के बाद हमें पता चलेगा कि हमारा एरियर हुआ है या नहीं हुआ है, है ना। पहले तो हम मांगेंगे, उसके बाद ही तो पता चलेगा कि पैसा आया है कि नहीं आया है। तो टू शेयर कैपिटल अकाउंट और sir to security premium reserve account, बहुत सिंपल सिंपल सी बात है सर। और सर इसमें आ जाएगा थर्टी सिक्स हंड्रेड, नाइन हंड्रेड और सर यहाँ पर आ जाएगा फोर्टी फाइव हंड्रेड। और सर अब हम इसका क्या करेंगे, बैंक वाले रिसीव कर लेंगे। तो सर यहाँ पर एंट्री हम बना लेंगे बैंक अकाउंट डेबिट टू, है ना, bank account debit to equity share allotment account. Sir premium, sir ये हमें फोर्टी फाइव हंड्रेड रिसीव होने थे, जिसमें से <clears throat> फिफ्टी रुपीज, फिफ्टी शेयर्स पर फाइव रुपीज, मतलब दो सौ पचास रुपये सर रिसीव नहीं हुए, तो दो सौ पचास रुपये क्या कर देंगे हम, माइनस कर देंगे। तो जब हम इन्हें माइनस करेंगे तो हमारे पास कितने की अमाउंट आ जाएगी सर, हमारे पास आ जाएगी four thousand two hundred fifty. Sir आपने इसकी एक एंट्री और बताई थी, हाँ तो उसको भी देख लो। इस वो एंट्री क्या है, bank account debit calls in arrear account debit to equity share allotment account. Sir allotment में तो हमें पैंतालीस सौ मिलने थे, ये तो ऊपर यहाँ पर दिया हुआ है। सर दो सौ पचास रुपये मिले नहीं तो सर चार हज़ार, सर ये तो इक्वल ही आ गया है ना, ओके। और इनका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट और बैलेंस शीट के अंदर ट्रीटमेंट कैसे किया जाता है और इनका लेजर कैसे प्रिपेयर किया जाता है, ये हमने प्रीवियस क्लास में बहुत डिटेल्ड में डिस्कस किया था, तो एक बार आप उसको क्या करना, देख लेना। अब सर अब क्या करेंगे, अब फिफ्थ एंट्री बना दो, equity share final call account debit to equity share final call account debit to share capital account. Sir ये प्रीमियम तो है नहीं, तो सर नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन हंड्रेड आने चाहिए। अब सर सिक्स्थ एंट्री क्या बनाओगे आप, तो एक ही एंट्री बना रहा हूं मैं, क्या कर रहा हूं मैं, एक ही एंट्री बना रहा हूं, है ना, क्या कर रहा हूं बेटे, एक ही एंट्री बना देता हूं। तो एक ही एंट्री जब हम बनाएंगे तो डायरेक्ट एंट्री बना रहा हूं, bank account debit to equity share final call account. कितने रुपए, ट्वेंटी सेवन हंड्रेड। सर पचास शेयर थे, पाँच दिया पंद्रह, एक सौ पचास। सर ट्वेंटी सेवन हंड्रेड में से वन हंड्रेड फिफ्टी माइनस कर दो तो कितना बचेगा, पाँच सौ पचास, तो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड फिफ्टी। तो Undersubscription में कुछ भी नहीं है, बस सारा कुछ वैसे एज इट इज है, बस आपको इनमें इश्यूड शेयर्स से मल्टीप्लाई ना करके किससे मल्टीप्लाई करनी है सभी इंस्टॉलमेंट की, नाइन हंड्रेड, मतलब जितने के लिए एप्लीकेशन रिसीव हुई है। लेकिन आप एक बात का ध्यान रखें कि जब आप नाइन हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आप ये देख लें कि कितने शेयर इशू हैं और नाइन्टी परसेंट सब्सक्रिप्शन हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर नहीं हो रहा है तो एंट्री पास नहीं होंगी क्योंकि Company शेयर्स इशू नहीं कर सकती। अब सवाल ये आता है कि सर इसमें हमारा एमसीक्यू कैसा बन सकता है। देखिए आपसे कॉल्स इन एरियर की अमाउंट पूछ सकता है, भाई क्वेश्चन तो सेम ही है, बस आपको कंफ्यूज करने के लिए दे सकता है, है ना। या आपसे ये पूछ सकता है कि भाई ये सिचुएशन है, 1000 Company ने शेयर इशू करे, 900 के लिए एप्लीकेशन रिसीव हुई, अब मुझे ये बताइए कि Company जो इंस्टॉलमेंट मतलब पैसा जो मांगेगी वो 1000 शेयर्स पर मांगेगी, 900 शेयर्स पर मांगेगी, है ना, या कॉल्स इन एरियर कितने शेयर्स से होगा। तो इन्हीं में से ना कुछ भी चीज पूछ सकती है, समझ आ रहा है। तो कोई चेंज नहीं आना है इसमें, सारा कुछ एज it is ही है, क्लियर है। अब बारी आती है Oversubscription की, है ना। तो Oversubscription में क्या होता है, एक सेकंड देना जरा, ठीक है, चलो दिख रहा है ना सब कुछ। चलो Oversubscription में क्या होता है, एक बार जब हम ओवर, ओवर का मतलब क्या होता है, ज्यादा। ओवर का मतलब क्या होता है, ज्यादा। ज्यादा का मतलब क्या होता है कि आपने शेयर्स कम इशू करें, आपने शेयर्स जितने आपने इशू करने थे उतने करें, लेकिन लोगों का रिस्पॉन्स बहुत अच्छा था तो लोगों ने एप्लीकेशन ज्यादा भेजे। अब देखो जैसे सपोज करो मैं दो तीन केस दे देता हूं, ये कुछ ज्यादा ही छोटा हो गया केसेस का, एक सेकंड देना जरा, इसको मैं ऐसे ना करके इसको मैं ऐसे करता हूं, ग्रीन ये रहा। केस वन, केस वन में क्या issued shares that is 15,000। चलो कितने, 15,000, ठीक है। एप्लीकेशन रिसीव्ड, चलो पूरे ही लिख देता हूँ, एप्लीकेशन रिसीव्ड, एक बार स्पेलिंग चेक कर लेना, मेरे ख्याल से तो सही है। एप्लीकेशन रिसीव हुई 17,000 से, ठीक, आ जाओ आ गया। तो एक्सेस एप्लीकेशन कितनी आ गई बेटे सर, 2000 शेयर्स से। कितने शेयर्स से आ गई एप्लीकेशन, 2000 शेयर्स से सर। यहां तक कोई आपत्ति नहीं है, ठीक। आ जाओ दूसरे केस पर, अभी बताऊंगा सारा कि इनमें होगा क्या क्या, है ना। केस 2, आपने इशू कितने किए, पंद्रह हजार, एप्लीकेशन रिसीव कितनी करी आपने? सत्रह हजार। ठीक है, अब जो एक्सेस आया, क्या आया? एक्सेस आया, तो एक्सेस कितने का आया सर? दो हजार। कोई आपत्ति यहाँ तक? ठीक। एक और केस, केस थर्ड, सेम कहानी, इश्यू शेयर्स पंद्रह हजार, एप्लीकेशन रिसीव्ड सत्रह हजार, एक्सेस कितनी आ गई? दो हजार। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से। देखिए, Company डिसाइडेड द, अच्छा ये डिसीजन कौन लेता है ये मैं बता देता हूँ कि शेयर्स का अलॉटमेंट कैसे करना है, इसका जो डिसीजन लिया जाता है वो Company के डायरेक्टर्स लेते हैं। कौन लेता है? Company के डायरेक्टर्स लेते हैं, ठीक है ना। कौन लेता है ये डिसीजन? Company के डायरेक्टर्स। तो Company के डायरेक्टर्स ने कहा कि भाई जो एक्सेस पैसा है उसको हम क्या कर देंगे, रिफंड कर देंगे। क्या कर देंगे हम उसको? रिफंड कर देंगे। तो बेटे मेरे बच्चे पहला केस ये है एप्लीकेशन के। अच्छा यहाँ पर ना एक हाइपोथेटिकली ये मान करके चलो कि शेयर की वैल्यू दस रुपये पर शेयर है। कितनी है? दस रुपये पर शेयर। तो अब मैं केवल और केवल केस वन कर रहा हूँ। क्या कर रहा हूँ मैं? केवल और केवल, एक सेकंड धरना, चलो ऐसा है ना, थोड़ा सा डिस्कस करने के लिए जगह चाहिए। तो यहाँ पर मैंने आपसे डिस्कस करा केस वन, केस वन इसका मतलब है कि हम इशू कितने कर रहे हैं? पंद्रह हजार। रिसीव एप्लीकेशन कितनी हो रही है? सत्रह हजार। और जो आपका एक्सेस आ रहा है उसको हमने क्या कर दिया? रिफंड कर दिया। हमारा शेयर दस रुपये का है, तीन चार तीन, एप्लीकेशन, अलॉटमेंट और फाइनल और प्रीमियम आ गया वन का। इसको यहीं पर ले लो, यहाँ पर, चलो यहीं पर ले लो तो तुम अब यहीं पर ले लो।
थोड़ा एडवांस बढ़ा दी, लेवल बढ़ा दिया, कोई बात नहीं। तो पहल मेरे बच्चे पहली एंट्री जो आपकी बनेगी, देखो पहली एंट्री जो आपकी बनेगी क्या बनती है, bank account debit to equity share application account, bank account debit to equity share application account. अब मुझे एक बात बताओ, आपके पास एप्लीकेशन कितने की आई, एप्लीकेशन कितने से आई, पंद्रह हजार से या सत्रह हजार से या दो हजार से? एप्लीकेशन मनी रिसीव हो रही है, तो एप्लीकेशन कितने से रिसीव हुई है, सत्रह हजार से, है ना। कितने से हुई है, सत्रह, सत्रह चौक सेवनटीन फोर ज़ा सिक्सटी एट, है ना, सेवनटीन फोर ज़ा सिक्सटी एट। तो अल्टीमेटली आपको अमाउंट कितना रिसीव हुआ है, सिक्सटी एट थाउजेंड। क्या ये बात क्लियर हो गई? अच्छा, अब मुझे एक बात बताओ, दूसरी entry equity share application account debit to share capital account और to security premium reserve account. अब मुझे एक बात ये देखो, बड़े ध्यान से सुनना इस चीज़ को, आपके पास एक्चुअली एप्लीकेशन कितनी है सर, पंद्रह हज़ार है। पंद्रह हज़ार पर कितने रुपए लेने थे सर, तीन रुपये, इसका मतलब पैंतालीस हज़ार रुपये। और सर प्रीमियम कितने का लेना था, एक रुपये का, मतलब पंद्रह हज़ार रुपये। तो ये कितना हो गया, साठ हज़ार रुपये। कितना हो गया, साठ हज़ार रुपये। लेकिन आपने, लेकिन आपने लिए कितने हैं, सिक्सटी एट थाउजेंड। तो ये जो बाकी के, समझ रहे हो, ये जो बाकी के कितने रुपए, आठ हजार रुपये कैसे आए सर, दो हजार से एक्सेस थी और चार रुपये प्रीमियम के थे। थ्री प्लस वन, देखो इसको और, और ओपन करके लिख देता हूँ ताकि ध्यान से समझ में आ जाए। Three sorry two thousand, two thousand multiply three plus two thousand multiply one, ये हम क्या कर देंगे, बैंक में भेज देंगे। ये हम क्या कर देंगे, बैंक में भेज देंगे। ठीक है, तो इस तरह से ये एंट्री कंप्लीट हो जाएगी। अब जब हम अलॉटमेंट ड्यू करेंगे, ये बात समझ में आ गई आप लोगों के। अब जब हम अलॉटमेंट ड्यू करेंगे थर्ड वाली एंट्री, तो equity share allotment account debit to share capital account, वो हम कितनी अमाउंट से करेंगे, सत्रह हजार से कि पंद्रह हजार से? सर दो हजार तो वापस कर दो, तो अब तो पंद्रह हजार से ही सारी एंट्री बनेगी। वेरी गुड, बस यही चीज तो है जो तुम लोगों को सिखानी थी। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, साठ हजार, और यहाँ पर कितना आ जाएगा, साठ हजार। बाकी सारी एंट्रीज एज इट इज बनेंगी जैसे हम बनाते हुए आ रहे थे। तो इसका मतलब यह है कि हम कभी भी जितने हमने शेयर्स इशू करें, ओरिजिनली शेयर्स इशू करें, उससे ज्यादा अलॉटमेंट नहीं कर सकते। कम कर सकते हैं नाइन्टी परसेंट तक, लेकिन ज्यादा नहीं कर सकते, है ना। भाई मैंने, मैंने अगर दस चॉकलेट दी हैं और तुम लोग डिमांड करने लगो कि सर मुझे तो पंद्रह चॉकलेट चाहिए, पंद्रह चॉकलेट चाहिए, तो मैं कहाँ से ला करके दूंगा, मेरे पास तो दस ही चॉकलेट है। मैं लीगली ऑथराइज तो दस चॉकलेट के लिए हुआ हूँ, क्योंकि Company जब भी शेयर्स इशू करती है ना, तो Company को security exchange board of India, stock exchange और जो उनके रजिस्ट्रार हैं उनके से परमिशन लेनी पड़ती है कि भाई हम इतने शेयर्स इशू करने जा रहे हैं, उसके बाद वो शेयर्स इशू करते हैं, है ना। तो ऐसा नहीं है कि आपका जितना बनाया आपने उतना शेयर्स इशू कर दिए। तो मेरे को जो लीगल अथॉरिटी मिली है वो दस चॉकलेट्स इशू करने की मिली है, परमिशन जो मिली है। अब मैं दस, दस चॉकलेट्स मैं आपके पास ले आया, अगर आपने नो मांगी तो वो मैंने आपको बता दिया, लेकिन अगर आप मेरे से कहने लगो कि सर दस, हमें तो पंद्रह चॉकलेट चाहिए, तो मैं क्या बोलूँगा कि भाई देखो मेरे पास दस चॉकलेट है और बाकी पांच लोगों को मैं चॉकलेट नहीं दे सकता, तो वो अपना पैसा वापस रख लो। इतनी बात समझ में आ गई। अब दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है सर, दूसरा केस भी आपने बताया था, इसमें मैंने क्या करना है, ये जो इसका मैं एक वर्किंग नोट यहाँ पर क्रिएट कर देता हूँ। एप्लीकेशन कितने से रिसीव्ड हुई, सत्रह हजार से, तो मैंने इसका डाइवर्सिफिकेशन कर दिया, है ना, मैंने इसका डाइवर्सिफिकेशन कर दिया। मैंने बोला कि भाई एक काम करो, दो पार्ट में नहीं कर रहे, एक ही में कर लेता। मैंने क्या करा, मैंने तुमसे कहा कि भाई ये सत्रह हजार है और ये आपस में ना पंद्रह हजार में बांट लो। जैसे सपोज करो, इसको इस तरह से समझो, मेरे पास चॉकलेट कितनी है, दस है, लेकिन उनकी डिमांड कितनी है, पंद्रह है। तो मैंने कहा भाई ये आपस में बांट लो, तो आप कहोगे कि सर पंद्रह रेशियो टेन, पंद्रह रेशियो टेन, तो इसका रेशियो निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और फाइव टू ज़ा टेन। तो इसका मतलब ये कि जो जो बच्चे तीन तीन चॉकलेट मांग रहे थे उन्हें मैं कितनी चॉकलेट्स दे दूंगा, दो चॉकलेट्स दे दूंगा, और बाकी उनका जो एक चॉकलेट का एक्सेस मेरे पास रहेगा वो मैं ट्रांसफर कर दूंगा किसमें, उनकी नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट में। जब वो मेरे से दोबारा चीज़ मंगाएंगे तो उसमें मैं उस मनी को क्या कर दूंगा, एडजस्ट कर दूंगा। इसका मतलब ये है ना कि भाई आपने दिए तो मेरे को तीन चॉकलेट के पैसे हैं, लेकिन मैं आपको कितने चॉकलेट दे कितने रहा हूँ, दो चॉकलेट। तो जो एक चॉकलेट है उसका पैसा मेरे पे एक्सेस आ गया ना, तो वो मैं आपका आगे नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट में एडजस्ट कर दूंगा। क्या नहीं समझ में आया? अभी समझ में आ जाएगा, क्यों परेशान हो रहे हो, अभी समझ आ जाएगा भाई। देखो इधर केस टू, इश्यूड शेयर्स, तो Company ने शेयर्स कितने इशू करे हैं, पंद्रह हजार, है ना। एप्लीकेशन रिसीव्ड, एप्लीकेशन रिसीव हुई है सत्रह हजार से। एप्लीकेशन कितने से रिसीव हुई है, सत्रह हजार से। तो एक्सेस कितने का आ गया, दो हजार का आ गया ना। और कंडीशन दे दी एडजस्टेड इनटू अलॉटमेंट। शेयर कितने का है, दस रुपए का। जनरली कर रहा हूं, प्रीमियम के साथ नहीं कर रहा है ना, समझ ही गए होंगे प्रीमियम से इसका कोई लेना देना नहीं है, है ना। प्रीमियम एज इट इज रहेगा जैसा है। क्लियर होगी कहानी ये वाली। तो अब इसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कैसे होगा वो देख लो, देखो जरा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, कहाँ गया भाई, आजा, ये रहा पहली entry, bank account debit to equity share application account. सत्रह हजार से एप्लीकेशन रिसीव करिए और तीन रुपए हैं, तो सत्रह तिया सेवनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी वन थाउजेंड। ऊपर वाले में मल्टीप्लाई गलत करी थी क्या? अच्छा ऊपर प्रीमियम था, ठीक है ठीक है, ऊपर प्रीमियम भी तो था, इसमें प्रीमियम नहीं ले रखा हमने। सेकंड वाली एंट्री बनाओ, equity share application account debit to share capital account. देखो बाद की कहानी ना, बाद में क्या करो। इक्विटी शेयर में हमारे कितने जाने हैं, शेयर कैपिटल में पंद्रह हजार से अमाउंट जानी है। सबसे पहला काम हमारा पंद्रह हजार का है, मल्टीप्लाई बाय कितने रुपए, तीन रुपए, कितना हो गया, पैंतालीस हजार रुपये हो गया। लेकिन हमने रिसीव कितने करें, फिफ्टी वन थाउजेंड। तो बाकी के जो छह हजार रुपये हैं, बाकी के जो छह हजार रुपये हैं, इन छह हजार रुपये का क्या होगा, छह हजार कहाँ से भाई, दो हजार से एक्सेस एप्लीकेशन थी और तीन रुपये की एप्लीकेशन थी, तो इनका क्या होगा, इन्हें मैंने शेयर अलॉटमेंट में ट्रांसफर कर दिया बस। एड-, अगर कहीं वो एडजस्ट करने के लिए कह रहा है तो आप क्या करोगे, शेयर अलॉटमेंट में ट्रांसफर कर दोगे, अभी नेक्स्ट कॉल में ट्रांसफर कर दोगे। तो अब सर शेयर अलॉटमेंट पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा क्या? पहले पड़ेगा ना, अगर आप, अब वही वाली बात है, आप पैसा तो पूरा मांगोगे, equity share allotment account debit to share capital account, कितने रुपए से सर? पंद्रह हजार multiply by four, very good, तो कितना आ गया सर? साठ हजार आ गया। अब साठ हजार में से तुम कितना एडवांस पे कर चुके हो मुझे सर? छह हजार रुपये बस। तो फिर तो अभी जब आप बैंक वाली अमाउंट रिसीव करोगे, bank account debit to equity share allotment account, तो कितने से करोगे? साठ हजार से कि फिफ्टी फोर थाउजेंड से? सर फिफ्टी फोर थाउजेंड से। अब मैं तुमसे पूछूं कि ये बेटा फिफ्टी फोर थाउजेंड कैसे है, तो आप मुझे बताओगे सर साठ हजार हमें देने थे, जिसमें से छः हजार हम आपको पहली चॉकलेट्स में दे चुके हैं, तो अब जो नेक्स्ट चॉकलेट्स में हम आपको देंगे वो हम आपको फिफ्टी फोर थाउजेंड का पेमेंट करेंगे। और लास्ट वाली कॉल का क्या होगा सर? वो एज इट इज बन जाएगी, वो एज इट इज बन जाएगी, उसमें कोई चेंज नहीं होगा। Equity share final call account debit to share capital account fifteen three ज़ा फोर्टी फाइव थाउजेंड, और ये अमाउंट रिसीव हो जाएगी bank account debit to equity share final call account, कितने रुपए से? फोर्टी फाइव थाउजेंड से। क्लियर हो गया ये वाला क्वेश्चन? क्लियर हो गई। तो इसका मतलब सर या तो हम रिफंड करेंगे, अगर रिफंड करेंगे तो बैंक क्रेडिट हो जाएगा क्योंकि पैसा जा रहा है, और सर अगर हम अलॉटमेंट में ट्रांसफर करेंगे तो ये हो जाएगा। अब सर थर्ड वाला और केस था, थर्ड वाला भी केस था, वो भी समझो, उसे ही क्यों छोड़ना है, उसने कौन सा तुम, उन, उसने कौन सा तुमसे कुछ दुश्मनी थोड़ी की है। अब देखो सेवनटीन थाउजेंड है, तो इसका मैंने डाइवर्सिफिकेशन कर दिया दो पार्ट में, कैसे कैसे वो समझ लो। दस हजार पंद्रह हजार शेयर इशू करें, है ना, तो इसमें मैंने क्या किया, जो सोलह हजार शेयर होल्डर्स हैं कितने? सोलह हजार, ठीक है, उनको तो मैंने दे दिए पंद्रह हजार शेयर्स। इसमें अलग-अलग केसेस बनते हैं, और बाकी जो एक हजार थे उनको कर दिया रिफंड। तो ये केस टू हो गया और ये केस वन हो गया। एक तो ये कंडीशन है और एक क्या है कि आपके पास सत्रह हजार शेयर्स हैं, फिर आपने इनका डाइवर्सिफिकेशन किया, तो आपने क्या किया, आपने आ, क्या कहते हैं, पांच सॉरी चार हजार, हाइपोथेटिकली ले रहा हूं ना मैं, मैं तो ऐसी समझाने के लिए, चार हजार शेयर होल्डर्स को तो चार हजार शेयर दे दिए, पूरा फुल अलॉटमेंट कर दिया। दूसरे कंडीशन में आपने क्या करा, दूसरे कंडीशन में आपने, है ना, एक सेकंड, हाँ, बारह हजार जो शेयर होल्डर्स थे, कितने, बारह हजार जो एप्लीकेंट्स थे, उन्हें छह हजार से नहीं, छह नहीं दे रहे, आ, क्या कहते हैं, पूरे ही दे देते हैं अब तो इस, इनको ग्यारह हजार ही दे देते हैं, है ना, ग्यारह हजार ही दे देते हैं। तो ग्यारह हजार शेयर्स आपने इनको दे दिए, बारह हजार को कितने दे दिए, ग्यारह हजार। अब कितने एप्लीकेंट्स बचे, उनको आपने रिफंड कर दिया। तो ये जो आप अभी तक करते हुए आ रहे थे, ये केस टू है और ये केस वन है, सिंपल। अब इ-, इनको कहते क्या है और इनका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कैसे होता है, ये बड़ी गड़बड़ वाली चीज़ है, इसको बड़े समझने की आवश्यकता है। तो मैं केवल अभी आज आपको इतना ही बता रहा हूं कि इनका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कैसे होता है। जैसे मैं केवल आपसे, आपके साथ एक केस साझा कर रहा हूं। भाई आपका क्वेश्चन है केस थर्ड का, देखिए अंडरस्टैंडिंग वाली बात है। सत्रह हजार एप्लीकेशंस रिसीव हुई, बारह हजार सॉरी सोलह हजार को आपने पंद्रह हजार एप्लीकेशंस दे दी और एक हजार को आपने क्या कर दिया, रिफंड कर दिया। अभी तक मैंने केवल आपको इतनी बात बता रहा हूं। दस वही तीन चार तीन, है ना। चलिए, तो अब जब मैं इसकी आगे बात करूंगा तो सबसे पहले एंट्री जो पास होगी मेरे बच्चे वो क्या होगी, Bank account debit to share application account, पहली एंट्री। एप्लीकेशन कितने से रिसीव है? 17 से, तो सत्रह तिया इक्यावन, सेवनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी वन, है ना। अब दूसरी एंट्री ध्या-, बड़े ध्यान से समझना इसको। अ, equity share application account debit to share capital account, पहली कहानी। इसमें तो 51,000 ही जाएंगे, लेकिन क्या शेयर कैपिटल में 51 जाएंगे? नहीं। कितने शेयर इशू करें? 15,000, तो 15,000 ही जाएंगे। कितने जाएंगे? 15,000 ही जाएंगे, पंद्रह तिया पैंतालीस। तो सर बाकी रिफंड में नहीं। तो अब आपने इनमें से एडजस्ट कितने करें सर? ऐसा तो करने के लिए कुछ कहा ही नहीं है, नहीं कहा ना। अब आपको यहां पर खुद से इस बात को समझना है कि अगर, अगर यहां पर रिफंड नहीं कहा गया है तो इसका मतलब है कि आपने 16 रेशो 15 लिया है, और इस कंडीशन को कहते हैं प्रो राटा। क्या कहते हैं इसको? Pro rata. तो आपको कहा है कि नहीं कहा, डजेंट मैटर, आपको ऑटोमेटिकली इस अमाउंट को, मतलब एक हजार से, 1000 से एक्सेस आ गया ना, तो इस अमाउंट से ऑलरेडी आपको जो ये जो एक्सेस अमाउंट है इसको आपको एडजस्ट कर देनी है, किसमें? अलॉटमेंट में। और बाकी जो लास्ट वाली रहेगी रिफंड वाली, वो आपकी बैंक में चली ही जाएगी। टू बैंक अकाउंट कितने रुपए? 1000 multiply by 3, that is equal to 3000। अच्छा, तो सर इसका अलॉटमेंट पर भी कोई फर्क पड़ेगा? बिल्कुल, बहुत गहरा संबंध है इसका अलॉटमेंट से। वो क्या है जी? वो ये है, equity share allotment account debit to share capital account, कितने रुपए? 68,000, नहीं, फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी, फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी थाउजेंड, ठीक। और सर ये वाली एंट्री कैसे बनेगी? देखो, बैंक अकाउंट डेबिट टू, है ना, bank account debit to Equity share allotment account, equity share allotment account. तो यहाँ पर अब आप कहोगे सर साठ हजार में से हमने तीन हजार पहले ही दे दिए हैं, तो हम केवल और केवल आपको फिफ्टी सेवन थाउजेंड का अमाउंट पे करेंगे और final call as it is बन जाएगी। इसमें जो प्रॉब्लम आती है या जो कंफ्यूजन आता है वो आता है when shares are over subscribed and there is a calls in arrear, right. तो वो तो अभी हम नहीं करेंगे क्योंकि वो एक अपना एक अलग कॉम्प्रेहेंसिव टॉपिक है, तो उसको उसी वक्त डिस्कस करेंगे तो वो ज़्यादा रिलायबल रहेगा आपके लिए और ज़्यादा वो आपके लिए इफेक्टिव भी रहेगा, क्योंकि अल्टीमेटली हमें कोर्स मतलब खींचना है, लेकिन ऐसा नहीं खींचना है कि हमें चीज़ें समझ में ना आए। देखिए मेरा सीधा सीधा सा मैं ये मान करके चलता हूँ कि आप जितनी चीज़ सीख रहे हो वो ऑथेंटिक होनी चाहिए और उस समय के लिए, और आप इन फ्यूचर उस चीज़ को ना भूलें, तो आपके सीखने का मतलब महत्व रहता है, वरना तो कोई फ़ायदा नहीं है। आप आज सीखो कल भूल जाओगे, उसका कोई मैटर नहीं रहता। और यही रीज़न है जिसकी वजह से जो एग्जाम टाइम होता है ना, उसमें आधी सी चीज़ें, आधे से ज़्यादा चीज़ें जो होती है ना वो गायब हो जाती हैं। तो अभी मैंने केवल और केवल आपको Undersubscription और Oversubscription के केसेस कराए हैं। कल जो हम करेंगे वो आपके साथ पर्टिकुलरली जो प्रो राटा वाला सीन होता है इशू ऑफ शेयर्स में, जो बच्चों को पता नहीं क्यों हवा टाइप से लगता है, जबकि इतना ईजी है कि आप जब करोगे तो आपसे बहुत प्यार से वो क्वेश्चंस क्या होने लगेंगे, सॉर्ट आउट होने लगेंगे। तो आप बने रहिए Adhigama Mantra के साथ, एक एक कॉन्सेप्ट बहुत बारीकी से हम लोग डिस्कस करेंगे ताकि कोई भी प्रॉब्लम आपको उनसे रिलेटेड नहीं हो। समझ आ रहा है, कोई भी प्रॉब्लम उनसे रिलेटेड ना हो, ठीक है। तो चैनल को शेयर और Subscribe करते रहिए। हाँ, शेयर्स के नोट्स ज़रूर बनाइए, बहुत इफेक्टिव रहेंगे आपके लिए, है ना, बहुत इफेक्टिव रहेंगे। अच्छा, मैंने आपके साथ एक चीज़ डिस्कस करी थी और वो मैंने आपसे डिस्कस किया था कि भाई अगर, है ना, अगर Company शेयर्स इशू करती है और उसको Oversubscription हो जाता है, क्या हो जाता है उसको, Oversubscription हो जाता है, तो उस Oversubscription के केस में, है ना, उस Oversubscription के केस में Company को अगर कुछ भी ना कहा गया हो कि उसको कहां पर वो एक्सेस अमाउंट एडजस्ट करनी है, तो वो शेयर अलॉटमेंट में वो अमाउंट एडजस्ट करेगी। क्या ऐसा कहीं लिखा हुआ है या केवल और केवल हम एज्यूम करके चलते हैं? तो कई जगह तो कई जगह के ज़्यादातर आपको ये बता दिया जाएगा कि भाई एज्यूम कर लेते हैं कि नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट में ही मांगा जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। Section 43 sub section 3 part A, क्या section 43 sub section, sorry section 40 sub section 3 part A, तो 43 ए है ना, क्या 43 ए, मैं आपको लिख करके ही बता देता हूँ ना, 43 ए कहाँ गया भाई, कहाँ पेज मिलेगा, ये रहा। तो फोर्टी थ्री और ए। तो इसमें इसको चीज को डिफाइन किया गया कि कोई भी Company अगर क्वेश्चन साइलेंट है तो वो कहां पर ट्रांसफर कर देगी, अपनी नेक्स्ट कॉलम में ट्रांसफर कर देगी। देखो पहले क्या होता है, पहले अलॉटमेंट में ट्रांसफर करता है, अगर ट्रांसफर होने के बाद भी पैसा बच जाए तो कॉल्स में एडजस्ट किया जाता है, और कॉल्स में पैसा एडजस्ट करने के बाद भी इतना एक्सेस सरप्लस चला गया कि फिर भी पैसा बच गया तो फिर वो रिफंड कर दिया जाता है। ये कौन सा केस है? इफ क्वेश्चन इज साइलेंट। तो अपनी प्रिपरेशन भी कुछ ऐसी ही है, हमारी प्रिपरेशन भी साइलेंटली होनी चाहिए लेकिन धमाका करने वाली होनी चाहिए। फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, शेयर कर दो और फटाफट से कमेंट करना शुरू करो। चलो जल्दी सब्सक्राइबर्स बढ़ जाने चाहिए। कैसे बढ़ेंगे आपकी जिम्मेदारी, मैं नहीं जानता, ये आपका काम है। मेरा काम समाप्त हो गया, आपका काम शुरू। नोट्स बनाओ, रिवीजन करो और फटाफट से स्टडी पर लग जाओ। लेकिन हाँ, चैनल के बारे में सोचना मत भूलना। मिलेंगे कल एक नई वीडियो के साथ जहां हम डिस्कस करेंगे और भी बेहतरीन कॉन्सेप्ट्स। तो कमेंट करके मुझे बताइए आज का टॉपिक आपको कैसा लगा। जय हिंद।